अस्सलाम वालेकुम गाइस, तो कैसे हैं आप लोग। आज हम फिर से खेलने वाले हैं indian bike driving 3D, जिसके अंदर आज हम लोग इंडिया के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी की कार चोरी करने वाले हैं। कार चोरी करने के लिए मैंने जो प्लान बनाया है उसके अकॉर्डिंग मुझे ये चार टास्क कंप्लीट करनी होंगी। गाइस सबसे पहला मेरा जो टास्क है ना वो ये है कि मुझे ना फ्रैंकलिन के न्यू हाउस के अंदर से एक वेस्ट यानी बुलेट प्रूफ जैकेट को लेकर अपने जिस्म पे पहन लेना है, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर की सिक्योरिटी बहुत ही तगड़ी होगी तो कोई भी अपने बंदे को मार सकता है। हमें ये इस चीज़ का बहुत ख्याल रखना है। तो चलते हैं फ्रैंकलिन के घर एंड वहाँ पर बुलेट प्रूफ जैकेट पहनकर दूसरा टास्क कंप्लीट करते हैं। गाइस जो अपना सेकंड टास्क है वो ये है कि हमें बुलेट प्रूफ जैकेट पहन लेने के बाद एयरपोर्ट जाना है जहाँ पर प्राइम मिनिस्टर आने वाले हैं। इसके बाद थर्ड टास्क में हमें जितने भी सिक्योरिटी गार्ड्स वहाँ पर खड़े होंगे प्राइम मिनिस्टर के, उन सभी को मारकर कार को चोरी कर लेना है। एंड फाइनली फोर्थ टास्क के अंदर हमें ऐसा करना है कि अपना ये जो indian bike driving 3D का सिटी है इसको छोड़कर इंडियन थेफ्ट ऑटो की सिटी में चले जाना है, क्योंकि अगर प्राइम मिनिस्टर की कार चोरी करने के बाद हम यहाँ रहे तो यहाँ पर हमें पुलिस पकड़ सकती है। इसीलिए गाइस हम अपने शहर को छोड़कर एक महीने के लिए इंडियन थेफ्ट ऑटो गेम के शहर में चले जाएंगे। वीडियो में तुम्हें आज बहुत मज़ा आने वाला है, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर की कार यार इतनी आसान नहीं है चोरी करना। बस एंड तक देखना, तुम्हें बहुत मज़ा आएगा। हम वैसे भी फ्रैंकलिन के न्यू हाउस के पास पहुंचने ही वाले हैं। बस वो जो सामने ऊपर रोड जा रहा है ना, वो हमें रोड क्रॉस करके बस एक लेफ्ट में टर्न लेना है और ये फ्रैंकलिन का घर आ जाएगा। बस यहाँ पर ये मैंने लेफ्ट में टर्न ले लिया एंड ये जो पहला पहला घर है ना, फर्स्ट हाउस फ्रैंकलिन का है। gta 5 वाले फ्रैंकलिन का भाई यार तुम यहाँ पर देख सकते हो गैरेज और ये फ्रैंकलिन के घर का ऊपर वाला दरवाज़ा। यहाँ पर इस दरवाजे से चलते हैं सीधा हम नीचे चले जाएंगे जहाँ पर चॉप खड़ा होता है। देखते हैं कि यार इस गेम में चॉप है या नहीं। चॉप का घर तो यहाँ पर होता है। वेट भाई इसका घर तो बना हुआ है लेकिन ये इसके अंदर नहीं है यार, होता तो बहुत अच्छा लगता। यहाँ पर स्विमिंग पूल तो हम देख सकते हो। वैसे भी यार आज गर्मी बहुत है, ऐसा करते हैं बुलेट प्रूफ जैकेट पहनने के बाद यहाँ पर एक डुबकी लगा लेंगे। गाइस ये तुम फ्रैंकलिन का बेडरूम देख ही सकते हो यहाँ पर, जहाँ पर हम फ्रैंकलिन को कपड़े भी चेंज करवा सकते हैं। एंड ये जो दरवाजे हैं ना, तुम्हें पता है gta 5 के अंदर तो नहीं खुलते क्योंकि ये सीक्रेट डोर्स हैं। लास्ट वाला जो दरवाज़ा है ना, इसके अंदर से हमें बुलेट प्रूफ जैकेट मिलेगी तो मैं जल्दी से पहन लेता हूँ। ओके तो गाइस मैंने यहाँ पर बुलेट प्रूफ जैकेट पहन लिए। अभी मैं जल्दी से इस घर को छोड़कर सीधा एयरपोर्ट चलते हैं, कहीं ऐसा ना हो कि हमें लेट हो जाए और वो प्राइम मिनिस्टर अपनी गाड़ी को लेकर किसी दूसरी जगह चला जाए। तो जल्दी से मैं ऐसा करता हूँ यार, आज तो गर्मी बहुत है, पहले तो एक यहाँ पर डुबकी लगा लेता हूँ भाई साहब।
ठंडा हो गया जिसम, अभी जल्दी से बाहर निकल कर सीधा एयरपोर्ट चल देंगे। गाइस वैसे ना वेपन्स तो मेरे पास पहले से ही पड़ी है, ए के फोर्टी सेवन है, स्नाइपर है, आर पी जी लॉन्चर है और इसके अलावा एक स्टिकी बॉम्ब है। बहुत ही यार ख़तरनाक वाले वेपन्स पड़े हैं। बस दुआ करो कि वो जो सिक्योरिटी गार्ड्स होंगे प्राइम मिनिस्टर की, उनके पास यार कोई हल्का वाला पिस्टल या एस एम जी गन हो, वरना अगर कोई हाई लेवल वाली गन हुई तो ये हमें मार भी सकते हैं। वैसे मैंने बुलेट प्रूफ जैकेट पहनी है, गोली इतना असर नहीं करेगी, लेकिन फिर भी यार हो सकता है। वेट भाई ये क्या हो गया, बुगाटी से जाकर अपना एक्सीडेंट हो गया। कोई बात नहीं गाइस, हम एयरपोर्ट के अंदर बस जाने वाले हैं। एयरपोर्ट पर मैं पहुंच चुका हूँ। वहाँ पर भाई साहब ये इतने सारे बंदे क्या कर रहे हैं? एक सेकंड भाई सब ये बंदे नहीं बल्कि ज़ॉम्बीज़ हैं। यार मुझे फटाफट से एयरपोर्ट से बाहर निकलना होगा, वरना ये मुझे मार भी सकते हैं। अभी यहाँ पर ये मेरे पीछे तो नहीं आ रहे, लेकिन यार ये सिक्योरिटी गार्ड्स नहीं बल्कि ज़ॉम्बीज़ कहाँ से आ गई? प्राइम मिनिस्टर की सिक्योरिटी के लिए शायद इनको ज़ॉम्बीज़ को लगाया गया है। मैं ऐसा करता हूँ, अपना स्नाइपर निकाल कर यहाँ पर आराम आराम से इन्हें देखते हैं कि भाई यहाँ पर चल क्या रहा है। वेट भाई यहाँ पर तो ये पता नहीं कैसे टेढ़े मेढ़े होकर चल रही हैं। एक को तो मैंने मार दिया है, दूसरे को भी मैं मार देता हूँ। यहाँ पर मैं ऐसे ही अंधड़ी गोलियाँ चला रहा हूँ, फिर जिसको भी लग रही है वो मरता जा रहा है। गाइस अगर मैंने ऐसा किया तो पुलिस भी आ सकती है गोलियों की आवाज़ सुनकर। मैंने ना यहाँ पर आरपीजी लॉन्चर से दो तीन लॉन्चर चलाए हैं, लेकिन यहाँ से इससे भी काम नहीं चल रहा। मुझे आगे जाकर इन्हें मारना होगा। भी आराम आराम से चलते हैं, बस दुआ करो कि ये हमें देखना लें, क्योंकि इनके सर तो नीचे और ऊपर हो रहे हैं, सामने तो ये नहीं देख रही। मैं ऐसा करता हूँ यहाँ पर थोड़ा यहाँ से ना आरपीजी लॉन्चर इन्हें मार सकता हूँ। तो ये मैंने भाई साहब इनके ऊपर अटैक कर दिया है। मुझे लगता है कि अभी ये यहाँ से ज़ॉम्बीज़ मरे, यहाँ अभी मरे ना। मैं जल्दी से इन्हें जल्दी से मार देता हूँ। इसके बाद अपनी प्राइम मिनिस्टर वाली गाड़ी चोरी करके निकलते हैं। भाई यार वहाँ पर भी सिक्योरिटी गार्ड्स होंगे, उनको अभी तो मुँह देना है। बस दुआ करो कि यहाँ पर अपनी आरपीजी में और ए के फोर्टी सेवन एंड स्नाइपर के अंदर से गोलियाँ ख़त्म ना हो। अभी ये शायद मेरी तरफ आ रही, नहीं नहीं अभी तक तो किसी का भी पता नहीं चला। वेट भाई ये आगे आ रहा है, फिर ये सी कितने सी मेरे मुझे मारेगा भाई साहब। इसको मैंने सीधा सर में मारने की कोशिश कर, लेकिन नहीं यार नहीं, इसमें हेल्थ बहुत ही भागना पड़ेगा। यार मुझे अपनी जान बचानी पड़ेगी, वरना ये बहुत ही ख़तरनाक बंदे हैं। ये जो ज़ॉम्बीज़ हैं ना ये मुझे खा सकते हैं। मैं ऐसा करूँ आरपीजी लॉन्चर निकाल कर इन्हें मारता हूँ। भाई सब यहाँ पर एक तो नहीं बल्कि बहुत सारे ज़ॉम्बीज़ आ चुके हैं। जल्दी से इसका भी मैं आरपीजी लॉन्चर मार देता हूँ। इसका भी यार तो भी गया एंड तो भी निकल भाई पहले फुर्सत में। बाकी वहाँ पर और भी यार बहुत ज़्यादा ज़ॉम्बीज़ ही नहीं, हम कैसे मारेंगे।
यार मुझे तो कुछ भी समझ नहीं आ रहा। मैं ऐसा करता हूँ, मैंने ना ये स्टिकी बॉम्ब निकाल लिया है। अभी यहाँ पर मैं स्टिकी बॉम्ब छोड़ता हूँ, एक नहीं बल्कि 10-15 स्टिकी बॉम्ब ज़मीन में लगा लेता हूँ। इसके बाद जैसे ही ना ये मेरे पीछे आएंगे तो मैं इनको एक्सप्लोड कर दूँगा और ये जितने भी ज़ॉम्बीज़ हैं मर जाएंगे। तो यहाँ पर मैंने एक और स्टिकी बॉम्ब फेंक दिया है, एक और ड्रॉप कर देता हूँ, एक और करता हूँ, एक दूसरा भी ड्रॉप कर लेता हूँ। भाई साहब अभी मुझे भागना पड़ेगा क्योंकि इन ज़ॉम्बीज़ ने देख लिया है और ये मेरी तरफ आ रहे हैं। यहाँ से मैं ऐसा करता हूँ थोड़ा आगे जाता हूँ क्योंकि सबको पता चल लेना चाहिए ना कि भाई मैं फ्रैंकलिन आया ही अपने एयरपोर्ट में। तो अभी मैं भागूंगा ना, अभी बहुत ही आसानी होगी, तुम देखना कि मैं कैसे इन्हें मारता हूँ। गाइस अभी मैं ऐसा करता हूँ, थोड़ा आगे जाकर यहाँ पर अपनी फ़ोन निकाल कर जल्दी से इन्हें एक्सप्लोर कर दूँ। भाई यार ये मैं गैलरी में कैसे आ गया? भाई यहाँ पर मैंने एक्टिवेट कर दिया, ये ज़ॉम्बीज़ में मेरे पीछे। वेट भाई यहाँ पर शायद इतने ज़ॉम्बीज़ नहीं मरे क्योंकि ये एक नहीं दो नहीं बल्कि यार 25-30 ज़ॉम्बीज़ मेरे पीछे पड़ चुके हैं। अभी भाग कर अपनी जान बचानी पड़ेगी वरना ये मुझे मार भी सकती हैं। मैं जल्दी में अपना आरपीजी लॉन्चर निकाल कर इन्हें मार भी लूँ, लेकिन नहीं यार फिर भी बहुत ज़्यादा है, मेरी हेल्थ जा सकती है, अभी थोड़ी हेल्थ तो आधी जा चुकी है। मैं यार यहाँ से निकलता हूँ, आरपीजी वारपीजी से किसी से भी काम नहीं चलेगा यार। यहाँ पर फ्रैंकलिन यार जल्दी कर, ये एरोप्लेन उठाकर चल लेते हैं, लेकिन यार अपनी गेम में तो ये एरोप्लेन काम ही नहीं करता। कोई बात नहीं, तुम देखना कि मैं कैसे यहाँ से भाग कर इन्हें मार कर अपनी प्राइम मिनिस्टर की गाड़ी को चोरी करता हूँ। अभी मुझे थोड़ा ना और भी दूर जाकर रुक लेना चाहिए, वरना यहाँ पर अगर मैं रुक गया तो ज़ॉम्बीज़ मुझे मार सकती हैं। भाई सब अपनी हेल्थ रेड हो चुकी है। अभी अच्छा हुआ कि हम थोड़ा भाग रहे हैं, इसीलिए स्टेमिना थोड़ी बढ़ रही है और अपनी हेल्थ ग्रीन हो चुकी है। ये यार बहुत ही अच्छी चीज़ अपने साथ हो चुकी है। जल्दी से मैं यहाँ पर अपना आरपीजी लॉन्चर निकाल कर इन्हें मारता हूँ। वेट भाई ये अभी भी मेरे पीछे आ रहे हैं। नहीं यार नहीं, यहाँ से मुश्किल है, थोड़ी ना हेल्थ और भी बढ़ जाए तो बहुत ही अच्छा काम हो जाएगा। यहाँ पर ये ज़ॉम्बीज़ बस 10-15 ही, दूसरे शायद चले गए हैं। चलो फिर कोई नहीं, ये तो अच्छा हो गया। अभी मेरे ख्याल से यहाँ पर अपना आरपीजी लॉन्चर निकाल कर इन्हें मार लेना चाहिए। भाई यहाँ पर मैंने एक अटैक कर दिया, दूसरा भी अटैक कर दिया एंड फाइनली दो अटैक्स में ही, दो आरपीजी लॉन्चर्स में सारे ज़ॉम्बीज़ ढेर हो गई। अभी मैं जल्दी से चलता हूँ, प्राइम मिनिस्टर की गाड़ी चोरी कर लेता हूँ। इसके बाद चलते हैं इंडियन थेफ्ट ऑटो गेम के शहर में। वेट भाई साहब यहाँ पर देखो भाई, Fortuner, Mercedes AMG G wagon 63, पता नहीं क्या नाम है इसका, और ये प्राइम मिनिस्टर की डिफेंडर। तो जल्दी से मैं इसमें बैठ जाता हूँ। भाई सब यहाँ पर सिक्योरिटी बहुत ही तकड़ी है, लेकिन अच्छा हुआ कि अभी तक ना प्राइम मिनिस्टर अपने सिटी में पहुँचा नहीं, तो मैं जल्दी से इस डिफेंडर को लेकर अपने घर चलता हूँ। इसके बाद ये जो दूसरी सिक्योरिटी गार्ड्स वाली गाड़ियाँ हैं ना, फॉर्चूनर हो गई, जी वैगन हो गई, इन सभी को भी हम चोरी कर लेंगे। आज मैं आराम आराम से अपनी गाड़ी को चलाता हूँ। यार गाड़ी चलाना थोड़ा मुश्किल है। बाकी मेरे ख्याल से सिक्योरिटी गार्ड्स नहीं है, ये जो ज़ॉम्बीज़ इन्होंने खड़े रख कर रखे थे। कोई बात नहीं, यहाँ पर हम अच्छा हुआ कि हमने ज़ॉम्बीज़ को भी मार लिया।
आराम आराम से अपने घर चलते हैं। मैं ऐसा करता हूँ अपने घर के पीछे ना इस डिफेंडर को छुपा लेता हूँ। अभी के लिए हम यहाँ पर छुपाते हैं। इसके बाद सारी गाड़ियाँ जैसे ही मैं चोरी करके यहाँ पर लगाऊंगा ना, मैं ऐसा करूँगा, मेरा एक दोस्त है उसे बोलूँगा कि यार तो यहाँ से लेकर अपने घर चला जा। मैं एक महीने के बाद जैसे ही इंडियन थेफ्ट ऑटो गेम के शहर से अपनी यहाँ indian bike driving 3D के शहर में आऊँगा ना, तो तुमसे गाड़ियाँ ले लूँगा। वेट भाई ये क्या हुआ, इतनी छोटी दीवार से गिर गया यार, ये तो बहुत ही गलत बात है। फ्रैंकलिन इतना बड़ा होकर यहाँ इस दीवार को तो यार बच्चा भी जंप करके टाप सकता है, ये फ्रैंकलिन इतना बड़ा होकर भी गिर गया। कोई बात नहीं, जल्दी से एयरपोर्ट चलते हैं। एंड जो दूसरी गाड़ी है ना उन्हें भी चोरी करके, वेट एक सेकंड भाई साहब, यहाँ पर अपने को तो पाँच मिनट भी नहीं हुए, लेकिन ये इतनी सारी गाड़ियाँ कहाँ गई? फॉर्चूनर थी, जी वैगन थी, यहाँ पर सिर्फ एक पुलिस वाली गाड़ी खड़ी है। यार मुझे तो लगता है कि यहाँ पर कुछ गलत होने वाला है। उस पुलिस वाली गाड़ी को मैंने छोड़कर इस प्लेन में मैं बैठ चुका हूँ एंड मुझे जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी यहाँ से निकलना होगा, क्योंकि मेरे पीछे तीन स्टार की पुलिस भी लग चुकी है। तो यहाँ पर भाई ये प्लेन कैसे उड़ता है? हाँ भाई उड़ गया अपने से। यार सच बताऊँ तो इस गेम में ये प्लेन में पहली बार उड़ा रहा हूँ। मैं देखता रोज़ हूँ, डेली देखता हूँ इस प्लेन को, लेकिन पहली बार आज उड़ा रहा हूँ। यार बहुत ही मज़ा आ रहा है इस प्लेन को उड़ाने में। बाकी जल्दी से भी चलते हैं इंडियन थेफ्ट ऑटो गेम की सिटी में एंड वहाँ पर जाकर वो जो अपना कैरेक्टर है ना इंडियन थेफ्ट ऑटो गेम वाला, उसके घर में जाकर हम एक महीने के लिए रहेंगे, फिर हम यहाँ पर आएंगे। एंड वहाँ पर चलकर मैं अपने दोस्त को भी कॉल लगाता हूँ कि यार मेरी डिफेंडर यानी प्राइम मिनिस्टर वाली डिफेंडर मेरे घर के पीछे खड़ी है, तो उसको भी लेकर तुम्हारे घर चला जा। ऑल राइट गाइस, तो यहाँ पर भाई साहब तुम देख ही सकते हो मैं इंडियन थेफ्ट ऑटो गेम के सिटी में पहुँच चुका हूँ।
वेट भाई यहाँ पर ये पुलिस कहाँ से आ गई? भाई साहब ये तो बहुत ही गलत सीन हो चुका है। पुलिस वाला कह रहा है कि जल्दी से हमारी गाड़ी में बैठ जा, तुझे हम जेल ले जाने वाले हैं। यार अब क्या होगा, ये तो बहुत ही गलत हो चुका है। खैर तुम ऐसा करो, जल्दी से वीडियो को लेकर चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट में ये लिख लो कि हमें पार्ट टू चाहिए। मैं जल्दी से इसका सेकंड गेम प्ले एपिसोड बनाकर जल्दी से अपलोड कर दूंगा।